NDA Pune recruitment 2023 group C civilian notification 251 post. तो NDA Pune recruitment 2023 निकला है, तो आप इसमें कैसे अप्लाई कर सकते हैं, इसका नोटिफिकेशन आउट हो चुका है, तो सारा कुछ हम एक एक करके देखेंगे। अगर आपको इसमें अप्लाई करना है तो इसके official website पर आ जाना होगा www.nda.nic.in। इस official website पे आने के बाद आपका ऐसा home page खुल जाएगा। उसके बाद आपको नीचे की तरफ आ जाना है। नीचे की तरफ आइएगा तो अगर आपको नोटिफिकेशन अगर डाउनलोड करना है या देखना है तो recruitment एडवर्टीजमेंट पे इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपका नेक्स्ट पेज पे यहाँ नोटिफिकेशन खुल जाएगा। तो नोटिफिकेशन में यहाँ पे देखिए आपको लोअर डिवीज़न क्लर्क है, सबसे ज़्यादा पोस्ट, यहाँ पे पोस्ट भी बगल में दिया हुआ है। तो टोटल पोस्ट आपका यहाँ पे 251 है। लोअर डिवीज़न क्लर्क के लिए आपको एज चाहिए 18 से 27 साल, इसमें टोटल आपको 27 पोस्ट है। पेंटर के लिए यहाँ पे 18 से 25 साल चाहिए। और यहाँ पे कैटेगरी वाइज भी बताया हुआ है, जनरल के लिए 12, एससी के लिए 2, एसटी के लिए 2, ओबीसी के लिए 9 और ईडब्ल्यूएस के लिए 2 है। इधर है रिजर्व्ड कैंडिडेट के लिए यहाँ पे, तो आपको एक एक करके सारा कुछ देख लेना है। Civilian motor driver, compositor cum printer, cinema projection, cook, fireman, blacksmith, तो सबके लिए यहाँ पे दिया हुआ है। सबसे ज़्यादा आपको मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए दिया हुआ है, MTS के लिए यहाँ पे सबसे ज़्यादा पोस्ट इसी के लिए है 182, और लोअर डिवीज़न क्लर्क के लिए है 27। यही दो में सबसे ज़्यादा पोस्ट है। यहाँ पे एज रिलैक्सेशन भी बताया हुआ है for post reserved SC ST के लिए 5 साल, फॉर OBC के लिए 3 साल एंड PWBD और ESM के लिए एप्लीकेबल है। आपको इस official website पे जाके ऑनलाइन form भरना है। ये official website है और official website अगर यहाँ पे ऑनलाइन चालू हो गया तो उसका 21 दिन बाद, मतलब form जैसे स्टार्ट हुआ तो उसका 21 दिन बाद form बंद हो जाएगा, तो आपको उससे पहले ही भर लेना है। यहाँ बोल रहा है online application will accepted candidate to take print out the application form future reference. अगर आप अप्लाई कर लेते हैं तो आप अपने form को प्रिंट आउट निकाल लीजिए ताकि फ्यूचर में काम पड़े, अगर काम हो तो दिक्कत ना होगा। Candidate must carefully read all the instruction available on the website. तो वेबसाइट में जो भी इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है आपको ध्यानपूर्वक पढ़ लेना है। और यहाँ चौथा नंबर में बता रहा है to avoid last minute rush candidate advice to submit online application much before closing date. तो क्लोजिंग डेट से पहले अगर जैसे form निकला उसका 21 दिन बाद form बंद हो जाएगा, तो आपको 21 दिन से पहले ही form भर लेना है, क्योंकि लास्ट मिनट में बहुत ज़्यादा साइट बिजी हो जाता है, तो उस कारण से आपका दिक्कत हो सकता है। यहाँ पे 8 नंबर में बोला गया है candidate are advise to follow the all covid related guidelines issued by the central and state government. तो आपको कोविड का गाइडलाइंस इशूड करना होगा, आपको मानना होगा कोविड का नियम, उसी के हिसाब से आपको चलना होगा।
और अगर जो सेलेक्टेड हो जाते हैं, selected candidate for selection test must be double vaccinated and without vaccinated certificate will not be permitted. तो जो सेलेक्टेड हो जाते हैं कैंडिडेट उनको डबल वैक्सीनेटेड होना ज़रूरी है, और जो वैक्सीनेटेड नहीं होते हैं तो वो परमिटेड नहीं होंगे एग्ज़ाम देने के लिए। तो अगर आपको form भरना है तो इसके official website पर आ जाइए। आपको मैंने वेबसाइट बता दिया कौन से वेबसाइट पर आना है। ये home page खुल जाएगा। home page खुलने के बाद आपको यहाँ click here to apply पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका नेक्स्ट पेज खुलेगा। तो नेक्स्ट पेज पे आपको यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम देना है। वो रहा name as per matriculation certificate. तो आपका जो मैट्रिक का जो सर्टिफिकेट था, आपको 10th और 12th पास होना ज़रूरी है इसमें form भरने के लिए। तो नेम एज पर मैट्रिकुलेशन, आपका जो एडमिट कार्ड में नाम था उसका यहाँ फर्स्ट नेम डालना है, मिडिल नेम यहाँ भरना है, लास्ट नेम भर लेना है, डेट ऑफ बर्थ यहाँ देना है, आपको यहाँ पे ईमेल एड्रेस, यहाँ मोबाइल नंबर देना है, अपना पासवर्ड एक बना लीजिए और वही पासवर्ड सेम यहाँ पे भर लेना है, कंफर्म कर लीजिए। अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, कैप्चा कोड यहाँ पे रहेगा, कैप्चा कोड भर लेना है और रजिस्टर लॉगिन पे क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको पॉपअप होकर आएगा user activation pending, please verify OTP। तो आपके मोबाइल पे OTP आएगा, उस OTP को भर लेना है। एक आएगा ईमेल पे, एक आएगा मोबाइल पे। तो दोनों OTP भर लेने के बाद इस कैप्चा कोड को यहाँ भर लेना है और वेरीफाई OTP पे क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपका नेक्स्ट पेज खुलेगा। तो आपको फिर से यहाँ लॉगिन पेज पे आ जाना है। लॉगिन पेज पे आने के बाद आप जो ईमेल दिए थे वो ईमेल यहाँ भर लेना है, पासवर्ड जो बनाए थे वो यहाँ भरना है, कैप्चा कोड यहाँ भर लेना है और लॉगिन पे क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पेज खुलेगा। तो आपको इंस्ट्रक्शन यहाँ पे पढ़ लेना है और सारे बॉक्स पे टिक कर लेना है। टिक करने के बाद आपको नीचे की तरफ आना है और यहाँ agree and continue to fill online application form पे क्लिक कर देना है। उससे पहले इस बॉक्स पे टिक कर लेना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट पेज खुलेगा। तो नेक्स्ट पेज पे आपको यहाँ पे पोस्ट अप्लाइड फॉर, किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं वो यहाँ से आपको सेलेक्ट करना होगा। अपना यहाँ पे कास्ट सेलेक्ट करना होगा। आप जो भी पोस्ट सेलेक्ट करेंगे उसके हिसाब से आपको यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बताएगा। आप जो भी यहाँ पोस्ट सेलेक्ट करते हैं 10th, तो उसमें 10th बताएगा या फिर 12th आपसे मांगा जाएगा। तो 10th और 12th आपको पास किया हुआ होना चाहिए। फिर अदर रिलैक्सेशन यहाँ बोल रहा है, एज रिलैक्सेशन के अलावा कोई और रिलैक्सेशन आप चाहते हैं तो वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको I agree पे क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको पॉपअप होके आएगा application generated successfully, please fill details and submit applicant. तो आपको ओके पे क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपका नेक्स्ट पेज पे यहाँ पे form खुल जाएगा, तो आपको पर्सनल डिटेल्स पहले भरना है, फिर एजुकेशनल एंड एडिशनल डिटेल्स, फिर अदर डिटेल्स, फिर अपलोड डॉक्यूमेंट, फिर लास्ट में जाके आपको डिक्लेरेशन करना होगा, तब जाके आपका form कंप्लीट होगा प्रोसेस। आपको first name, middle name, last name भर लेना है, डेट ऑफ बर्थ, मदर का नाम, यहाँ पे फादर का फुल नेम देना है, फ़ोन नंबर, ईमेल एड्रेस। आपको यहाँ पे एक आइडेंटिफिकेशन मार्क देना होगा, मार्शियल स्टेटस आपका क्या है, शादीशुदा है, अनमैरिड है, तो वो आप सेलेक्ट कर लीजिए। स्टेट यहाँ पे सेलेक्ट करना है, कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस यहाँ पे आपको भरना है, आधार नंबर आप यहाँ पे दे भी सकते हैं, नहीं भी दे सकते हैं, यहाँ पे स्टार मार्क नहीं दिया हुआ है। उसके बाद आपको यहाँ पे हाउस नंबर या विलेज यहाँ पे देना है, स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, पिन कोड, यहाँ पे पोस्ट ऑफिस, और यहाँ पे नीचे पूछ रहा है परमानेंट एड्रेस। तो अगर आपका परमानेंट एड्रेस और यहाँ कॉरस्पॉन्डिंग एड्रेस सेम है तो इस पर टिक करिएगा, तो आप जितने भी यहाँ पे कॉरस्पॉन्डिंग एड्रेस भरे हैं वो ऑटोमेटिक नीचे फिल हो जाएगा। इस पेज को भर लेने के बाद आपको सेव कर लेना है और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका next page educational and additional details page खुलेगा। तो आपको यहाँ पे 10th का पूछा गया है, तो आपको 10th का रोल नंबर भरना है, कौन से कॉलेज या स्कूल से पास हुए थे, कौन से स्टेट से थे, बोर्ड कौन सा था वो यहाँ भर लेना है, CBSE, ICSE जो भी बोर्ड से पढ़े थे वो सेलेक्ट कर लेना है। पासिंग ईयर कौन से ईयर में पास हुए थे, टोटल मार्क्स कितना आया था। आपको यहाँ बोला गया है कि CBSE वालों लोग का ग्रेड में आता है रिजल्ट, तो उस ग्रेड को आपको जैसे CGPA में आता है तो उस CGPA को आपको कन्वर्ट कर लेना है परसेंटेज में, और परसेंटेज में आपको यहाँ पे form भरना है। तो आपको यहाँ पे मार्क्स ग्रेड यहाँ जितना आया था वो ऑब्टेन किए थे वो बताना है, और यहाँ पे एग्रीगेट यहाँ पे बताना होगा परसेंटेज। फिर नीचे आपको यहाँ पे 12th का बता सकते हैं, 12th का यहाँ पे भर लीजिए। और अगर यहाँ पे कोई एक्सपीरियंस है, मिसलिनियस एक्सपीरियंस, तो वो आप भर सकते हैं, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद आपको सेव करना है और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। फिर आपका नेक्स्ट पेज खुलेगा, तो नेक्स्ट पेज पे आपको अदर डिटेल्स भर लेना है, सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपका next page upload and document page खुलेगा, तो आपको सिग्नेचर अपना यहाँ पे अपलोड करना होगा। आपको एक फ़ोटो यहाँ पे अपलोड करना होगा, फ़ोटो 50 KB का होना चाहिए, सिग्नेचर आपका 25 KB का। यहाँ पे आप ID select कर सकते हैं, कोई भी ID। आधार कार्ड सेलेक्ट करिएगा तो आधार कार्ड का नंबर आपको यहाँ पे देना होगा और 50 KB का होना चाहिए, और यहाँ फाइल एक अपलोड करना होगा डॉक्यूमेंट। 10th का सर्टिफिकेट यहाँ पे नंबर फिर 75 KB का होना चाहिए और उसका एक डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा। फिर आपको सेव कर लेना है और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। लास्ट आपका यहाँ डिक्लेरेशन पेज खुलेगा, तो आप तीनों बॉक्स पे यहाँ टिक कर लेना है। कौन से शहर से आप भर रहे हो उसका नाम यहाँ पे देना है, यहाँ पे आपको कैप्चा कोड मिलेगा, कैप्चा कोड भर लेना है, प्रीव्यू एंड सबमिट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पेज पे आपको आपका form खुलेगा, जो आप जितने भी डिटेल्स भरे हैं उसका form खुलेगा, उसे आपको चेक कर लेना है कि कोई गलती है या नहीं है। अगर गलती है तो आप सुधार सकते हैं वहाँ से, और गलती नहीं है तो आप फाइनल सबमिट पे क्लिक कर दीजिए। फाइनल सबमिट पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपको वहाँ पे प्रिंट का ऑप्शन मिलेगा, आप चाहे तो वहाँ से प्रिंट कर सकते हैं। फाइनल सबमिट करने के बाद आपका प्रोसेस पूरा हो जाएगा। आप वहाँ से भी प्रिंट कर सकते हैं या फिर आप बैक आके फिर से होम पेज में जाइएगा तो आपको वहाँ पे मिल जाएगा प्रिंट आउट करने का अपना form, तो आप प्रिंट आउट निकाल के रख लीजिए।